लोकसभा चुनाव के बाद विश्लेषणों का दौर जारी है। इस क्रम में सभी पार्टियां अपनी सीट और वोट प्रतिशत को देख रही हैं। बिहार में आरजेडी लोकसभा चुनाव में पिछली बार शून्य पर आउट हो चुकी है। उसके बाद उसने दोबारा रणनीति तैयार की। सभी दिग्गजों के सामने Tejashwi yadav चुनाव मैदान में प्रचार के लिए डटे रहे। कमर में बेल्ट बांधकर लगातार सभाएं करते रहे। नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news. मैं हूं आपके साथ रितेश शर्मा। राज्य के मुख्यमंत्री nitish kumar हमेशा किसी न किसी मास्टर स्ट्रोक के कारण चर्चा में रहे, पर इस मास्टर स्ट्रोक का लाभ लेने में चाचा nitish kumar से भतीजा tejashwi yadav एक कदम आगे ही चल पड़े हैं। वर्तमान संदर्भ में देखें तो नौकरी, जातीय गणना और आरक्षण के बढ़े प्रतिशत में बतौर मुख्यमंत्री nitish kumar का अपर हैंड रहा है। यह सच है कि नौकरी, जातीय गणना और बड़े प्रतिशत में आरक्षण का निर्णय सब चुनावी तीर थे, पर इसका लाभ nitish kumar से ज़्यादा tejashwi yadav ने उठाया। जानकार इसे Lalu की बेटे को दी जाने वाली सलाह का परिणाम भी मानते हैं। हालांकि बढ़े आरक्षण, जातीय गणना और नौकरी के तीर संयुक्त रूप से तत्कालीन मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री के रूप में क्रमशः nitish kumar और tejashwi yadav ने लोकसभा चुनाव 2024 के मद्देनजर चलाया था। ये दिगर है कि इंडिया गठबंधन के कुछ ग्रह नक्षत्र ठीक नहीं थे, सो इंडिया गठबंधन के शिल्पकार nitish kumar को महागठबंधन छोड़ फिर पुराने घर एनडीए में लौट आना पड़ा। इस परिवर्तन का असर बिहार के सियासी संदर्भ पर भी पड़ा है। वोट प्रतिशत और सीटों की बात करें तो चाचा nitish kumar से भतीजा tejashwi yadav कुछ कदम आगे रहे। जदयू की बात करें तो गत लोकसभा चुनाव में जदयू को 16 लोकसभा सीटों पर जीत मिली और वोट प्रतिशत रहा था 20.52। वर्ष 2024 लोकसभा की बात करें तो जदयू की सीटें घटकर 16 से 12 हुई और वोट प्रतिशत 18 फीसदी यानी कुल 3.7% वोट में कमी आई। भाजपा की बात करें तो गत लोकसभा चुनाव में 17 लोकसभा सीटों पर जीत मिली थी और वोट प्रतिशत 23.58% रहा। लोकसभा 2024 में भाजपा को 5 सीटों का नुकसान हुआ और 12 सीटों पर ही जीत दर्ज हुई। वोट प्रतिशत भी गिरकर 21.81 यानी 3.5% कम हो गया। अब राजद की बात करें तो गत लोकसभा चुनाव 2019 में राजद को एक भी सीट पर जीत नहीं मिली थी और वोट प्रतिशत 15% रहा था। लोकसभा चुनाव 2024 में 4 लोकसभा सीटों पर जीत मिली है राजद को और वोट प्रतिशत बढ़कर 22% हो गया। कुल प्राप्त वोटों का भी आकलन करें तो राजद के ज़्यादा वोट मिले। राष्ट्रीय जनता दल को कुल पंचानवे लाख अट्ठासी हजार तीन सौ पैंसठ मत मिले। भाजपा को अट्ठासी लाख पचासी हजार आठ सौ अठारह मत मिले। वहीं जदयू को अस्सी लाख बीस हजार सात सौ बत्तीस मत मिले। लोजपा को अट्ठाईस लाख तीन हजार नौ सौ छत्तीस मत और कांग्रेस को उनचालीस लाख तिरासी हजार आठ सौ बिरासी मत मिले।
श्रेय लेने की दौड़ में Tejashwi yadav कुछ तेज कदमों से जनता के बीच पहुंचे। नौकरी वाले मुद्दे को भरपूर भंजाया। एनडीए की तरफ से इस मुद्दे पर ढूंढे कोई काट नहीं ढूंढ पाए। एनडीए के रणनीतिकारों का हाल वर्ष 2015 के विधानसभा चुनाव वाला रहा। राजद सुप्रीमो Lalu prasad yadav संघ प्रमुख मोहन भागवत के आरक्षण वाले बयान को ले उड़े और बिहार में भाजपा नित एनडीए की करारी हार हुई। इस बार भी नौकरी मुद्दे पर श्रेय लेने में Tejashwi आगे रहे। स्थिति ये हो गई कि चुनाव के बीच चरण आते आते पीएम narendramodi को नौकरी वाले मामले पर उतरना पड़ा। अब tejashwi yadav एक बार फिर बिहार विधानसभा के चुनाव के लिए नैरेटिव गढ़ चुके हैं और ये जातीय जनगणना और बढ़े आरक्षण के श्रेय की होड़ के साथ शुरू हो सकता है। तो फिलहाल इस खबर में इतना ही है। darsh news को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें और हमारा Facebook पेज है उसे भी लाइक और फॉलो कर लें। धन्यवाद।